आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ प्राची। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस की ओर। मुंबई की सिटी को लेकर वर्षा गायकवाड़ को अब भी उम्मीद नहीं है। आज मल्लिकार्जुन खड़गे और नागपुर में और अमित शाह साकोली में होंगे उपस्थित। मुंबई के बीकेसीपी में सात मंजिला इमारत में लगी आग, कोई हताहत नहीं। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। मुंबई के सिटी को लेकर वर्षा गायकवाड़ को अब भी उम्मीदवारी नहीं है। मुंबई कांग्रेस इकाई के अध्यक्ष एवं पूर्व मंत्री वर्षा गायकवाड़ ने कहा है कि उन्होंने अब भी उम्मीद है कि मुंबई में लोकसभा सीटों को लेकर कांग्रेस और ठाकरे गुट के बीच चल रही सराकशी पर कांग्रेस नेता सही फैसला करेंगे। सुशीला गायकवाड़ और उनके समर्थक ने दिल्ली के कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राष्ट्रीय संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने मुलाकात कर मुंबई की लोकसभा सीटों के बंटवारों में नाराजगी जताई है। पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं की भावनाओं से अवगत कराई है, जिसमें गायकवाड़ ने कहा है कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मुंबई और महाराष्ट्र को जानते हैं, वे सही निर्णय करेंगे। मुंबई कांग्रेस के पदाधिकारी भी नाराज। दिल्ली में वर्षा गायकवाड़ के साथ विधायक असद शेख और विधायक अमीन पटेल भी दक्षिण मध्य मुंबई सीट को लेकर वर्षा गायकवाड़ समेत मुंबई कांग्रेस के पदाधिकारी नाराज है। इसके अलावा कांग्रेसियों को उम्मीदवारी है कि कांग्रेस उत्तर पूर्व और उत्तर पश्चिमी मुंबई सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बैठक के बाद गायकवाड़ के कहा है कि हमें खड़गे के समक्ष मुंबई की राजनीति स्थिति और कांग्रेस को आवंटित सीटों के बारे में पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं के विचार रखे उन्हें और यह विश्वास जताया कि कांग्रेस और महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवारी मुंबई की सभी छह सीटों पर जीत हासिल करेंगे। आगे बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। आज मल्लिकार्जुन खड़गे नागपुर में और अमित शाह साकोली में होंगे उपस्थित। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के तहत पूर्व विदर्भ की संसदीय सीटों के लिए 19 अप्रैल को वोट डाले जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं कांग्रेस नेता राहुल गांधी यहां प्रचार का शुभारंभ कर चुके हैं। अब रविवार को कांग्रेस अध्यक्ष सांसद मल्लिकार्जुन खड़गे व केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह रविवार को प्रचार की धुरा संभाल लेंगे। खड़गे दीक्षाभूमि पहुंचकर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का अभिवादन करेंगे। इसके बाद मध्य नागपुर में सभा को संबोधित करेंगे। उधर अमित शाह साकोली में आयोजित सभा में भाजपा का पक्ष करेंगे, जिसमें तय कार्यक्रम के अनुसार खड़गे रविवार को दोपहर एक बजे विभाग से नागपुर पहुंचेंगे। दोपहर ढाई बजे वे दीक्षाभूमि पहुंचेंगे। दोपहर चार बजे से मध्य नागपुर में गोलीबारी चौक पर कांग्रेस उम्मीदवार विधायक विकास ठाकरे की सभा को संबोधित करेंगे। अमित शाह दोपहर ढाई बजे साकोली को करेंजकर कॉलेज के माध्यम मैदान में सभा संबोधित करेंगे, जहां भाजपा प्रत्याशी सुनील मेंढके को विजय बनाने की अपील करेंगे। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर।
मुंबई के बीकेसीपी में सात मंजिला इमारत में लगी आग, कोई भी हयात नहीं। मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में शनिवार दोपहर से सात मंजिला इमारत में लगी आग पर चार घंटे बाद काबू पा लिया गया। कुटुंब अदालत के बगल में स्थित इस इमारत की तीसरी मंजिल पर अपराध करीब सवा तीन बजे लगी आग में कोई हताहत नहीं हुआ। यह आग 2000-3000 वर्ग फुट से क्षेत्र में बिजली के तारों को प्रतिष्ठित कर रही थी। फर्नीचर और कार्यालय में कंप्यूटर और स्टेशनरी सहित वस्तुओं तक ही सीमित थी और कोई भी मानहानि या फिर कोई भी जीवन हानि नहीं हुई है। अब आप हमारे न्यूज चैनल को अपने मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। अपने मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक और फेसबुक जैसे कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे यूट्यूब लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस।